तो हेलो एंड welcome again दोस्तों। भाई साहब merry christmas जो निकल चुका है, क्योंकि इस पे एक मूवी आ चुकी है जिसके साथ बहुत बड़े बड़े नाम जुड़ते दिख रहे हैं, लाइक डायरेक्टर श्री राम राघवन। ये वही डायरेक्टर हैं जिन्होंने अंधाधुन जैसी अपार ब्लॉकबस्टर मूवी जो भाई साहब इतना पोटेंशियल रखती नहीं थी, लेकिन वर्ड ऑफ माउथ जब कंटेंट ने काम किया, पब्लिक ने काम किया, तब उसको ऐसे निखार के किंग बना दिया जो अभी तक भाई साहब सुपर डुपर ब्लॉकबस्टर के लिस्ट में नंबर वन पर आती है। साथ में Katrina Kaif और Vijay Sethupathi जैसे दिग्गज स्टार भी इसमें जुड़ते नजर आ रहे हैं। तो भाई ये मूवी क्या कैसी दमदार है या नहीं है, इसके बारे में भी बात करने वाले हैं। फुल रिव्यू करेंगे, लेयर बाय लेयर इसको एक्सप्लेन करेंगे, मूवी में क्या है क्या नहीं है, क्योंकि मैंने मूवी देख ली और आपको देखनी है या आपका मन जरा सा भी कर रहा है कि मूवी देखनी चाहिए या फिर जरा सा ही मन नहीं कर रहा है कि नहीं देखनी चाहिए, तो भाई अभी आपको दो मिनट में पता लग जाएगा कि देखनी है तो क्यों, नहीं देखनी है तो क्यों नहीं देखनी है। लेकिन उससे पहले क्या करना है, वीडियो को एक लाइक, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। तो भाई साहब डायरेक्टर श्री राम राघवन जो अंधाधुन जैसी ब्लॉकबस्टर मूवी पहले ही दे चुके हैं, साथ में बदलापुर, एजेंट विनोद, एक हसीना थी जैसी मूवी भी ये दे चुके हैं, जो भाई साहब डार्क सस्पेंस थ्रिल और मिस्ट्री में फाड़ के गई हैं। वही चीज इसमें भी कैरी आउट होते नजर आई है, फॉरवर्ड होते नजर आई है। लेकिन इसमें एक चीज और जुड़ी है भाई साहब, डार्क कॉमेडी। तो वो क्या है वो आपको मूवी देखने में ही पता चलेगा, क्योंकि मूवी सॉलिड एंड धमाकेदार है, पहले ही बता दे रहा हूँ। वही लेगेसी एंड वही स्टाइल को इस मूवी में भी कॉपी करते हुए नजर आए हैं। एक रात की कहानी है जहां दो अनजान शख्स मिलते हैं, जो मिलते हैं कहां पर, क्रिसमस की ईव पर, बॉम्बे स्ट्रीट पर, जहां सेलिब्रेशन चल रहा होता है। हैंग आउट करते हैं, चिल आउट करते हैं, जो भी हो सकता है वो सब करते हैं। क्योंकि एक तरफ Katrina Kaif जो सिंगल मदर है, जिन्हें भाई साहब मेल अट्रैक्शन होता है, इधर दूसरी तरफ Vijay Sethupathi भैया हैं जिनकी ज़िंदगी में भाई साहब एक फीमेल की कमी है। तो जब दोनों मिलेंगे तो क्या ही कुछ कर सकते हैं भाई, वो आप सब जानते ही हैं क्या क्या कुछ नहीं कर सकते। लेकिन ऐसा नहीं है कि भाई साहब मिस्ट्री के नाम पर बहुत ज़्यादा साइंस थ्योरी दिखा दी हो जो कुछ पल्ले ही नहीं पड़ रही है। भाई मूवी बिल्कुल सिंपल है, आपको लेयर बाय लेयर समझ में भी आएगी, मज़ा भी, भी आएगा। लेकिन भाई क्या करना है, मूवी को एक मोमेंट भी आपको मिस नहीं करना है। अगर मिस कर दिया तो पूरी थीम वहीं से गड़बड़ा जाएगी और मूवी पूरी ऊपर से निकल के चली जाएगी। मूवी में यही है कि बातें ज़्यादा हैं, लेकिन वो बातें इतनी ज़्यादा मज़ेदार हैं कि आपको सुनने में बहुत ही मज़ा आएगा। मतलब पूरा नैरेशन, नैरेटिव बेस अगर मूवी कहें तो यस, कोई दो राय नहीं है। लेकिन जिस हिसाब से इसकी प्लॉटिंग करेगी फर्स्ट पार्ट को, then second part को, फर्स्ट पार्ट में जो भी चीज़ें थी और वो जब सेकंड पार्ट में अनफोल्ड होते नजर आती हैं तो भाई आपको मज़ा वहाँ से आने लग जाता है। इंगेजिंग वो मूवी बहुत ज़्यादा होने लग जाती है और आप सीट से उतने ही ज़्यादा चिपकने लग जाते हैं। बात अगर दोनों कैरेक्टर की करें, Vijay Sethupathi और Katrina Kaif की, तो भाई चुम्मेश्वरी परफॉर्मेंस और जो कैरेक्टर डिजाइन किया है श्रीराम राघवन ने, भाई दमदार है। और इन पे इन दोनों एक्टर्स को उतारना वो बेस्ट चॉइस है। बात अगर कैरेक्टर्स की चल ही रही तो भाई साहब इसमें एक्सटेंडेड कैमियो संजय कपूर और राधिका आप्टे का भी है, जहां संजय कपूर की एंट्री से ही स्टोरी की मां बहन एक होने लग जाती है। मतलब कि यहाँ से भाई साहब अब मिस्ट्री शुरू होने लग जाती है। कहानी अब जो फर्स्ट पार्ट में प्लॉट हो रही थी वो चीज़ें अब सेकंड पार्ट में अनफोल्ड होने लग जाती है और ये चीज़ बहुत ज़्यादा मज़ा देने लग जाता है। वहीं दूसरी तरफ दोनों के बीच में वो वाले मोमेंट्स भी होते हैं जिन्हें वल्गर तो नहीं कह सकते, लेकिन किसिंग सीन्स वगैरह होते हैं और एक बार के लिए आपके अंदर से ऐसी भड़ास भी निकलेगी कि भाई साहब एक बार पूरा दिखा क्यों नहीं देते हो। वहीं दूसरी तरफ स्टोरी टेलिंग की बात करें तो विदाउट स्पॉइलर मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि भाई साहब आपने अंधाधुन तो देखी है ना, बस जरा सा वहाँ से इस मोटिवेशन लेके इस मूवी को देख लो, बिल्कुल भी आपको डिसअपॉइंट नहीं करेगी, आई गारंटीड। क्योंकि स्टोरी टेलिंग जिस हिसाब से करी गई है श्रीराम राघवन के द्वारा, भाई ऑसम है, आपको मज़ा डेफिनेटली आने वाला है इसमें। Then उसके बाद बात अगर क्लाइमैक्स की करें तो भाई साहब best of the best part है इस मूवी का, जो मैं इत्तू सा भी इत्तू सा भी यहाँ रिवील आउट बिल्कुल भी नहीं करूंगा क्योंकि मूवी देखने का मजा आपका खराब हो जाएगा। बाकी मूवी फुल एंगेजिंग है, मूवी का रन टाइम ढाई घंटे के आसपास है और यहाँ तक अगर आप पहुँच गए हो तो भाई साहब नहीं मन बन रहा है तो आप, मैं रिकमेंड करूंगा कि भाई जाके ज़रूर देखो इस मूवी को क्योंकि दमदार है। और यहाँ तक पहुँच गए हो तो इसका मतलब वीडियो भी पसंद आई है, तो यार देरी किस बात की है, लाइक कर दो, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और ऐसे ही जुड़े रहने के लिए बेल आइकन को भी क्लिक कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।